हेलो दोश्टों, वेलकम टु यूनीक ऑनलाइन गुरू चैनल और एक्सल की इस नई क्लास में आप सभी का स्वागत है, जैसा कि पिछली क्लास में हमने सीखा था सम, सम इफ और सम इफ ठीक है, आज हम लोग क्या सीखेंगे, काउंट, काउंट इफ और काउंट इफ ठीक है, सम का क्या मतलब था कि हमें किसी चीज का टोटल करना था, सम इफ का मतलब किसी एक कंडिशन के बिहाफ पे टोटल करना था, और सम इफ का मतलब एक से ज़्यादा कंडिशन के बिहाफ पे हमें टोटल करना था, ठीक है, काउंट में क्या होता है हमें गिनना रहता है जैसे for example मान लिजिए आप सभी के पास 100 के दो नोट 500 के दो नोट है ठीक है तो अगर आपसे कहा जाएगा Sum करिए तो आप क्या करेंगे 5, 5 के दो नोट है 1000 रुपए और 100 के दो है टोडल 1200 रुपए ठीक है पर अगर आपसे कहा रहे count करिए कि आपके पास कितने नोट है तो आप क्या count करेंगे 100 का 1 100 का 2 500 का 1 500 का 2 मतलब 1, 2, 3, 4 नोट है तो वही मतलब count क्या करता है सिर्फ गिन के बताता है कि आपके टेबिल में जो range आप select किये है उसमें कितने जगा number आया है alphabet को वो count नहीं करेगा सिर्फ number को अगर मान लीजिए count formula price पे लगाऊंगा तो ये price की पूरी range को calculate कर लेगा और discount पे लगाऊंगा condition के बिहाफ पे गिनेगा अब count नहीं से मतलब एक condition से ज़्यादा होगी तो उसके बिहाफ पे गिनेगा तो आईए देखते है count formula कैसे लगता है तो वही करेंगे formula activate करने के लिए is equal to और count count लिखेंगे टैप करेंगे अब देखिए value 1, value 2 तो हमने क्या बजाया था कि हम पूरी range select कर लेंगे पूरी range select करने के बाद bracket बंद करेंगे और enter कर देंगे तो 11 आया मतलब 11 cell ऐसी है जिसमें number लिखा है बाकी cell में क्या है आपका ये दिया है क्या कहते है alphabet ठीक है देख लिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा ठीक है बागी सब में क्या है alphabet है अब count if कर लेते है count if formula activate करने के लिए भाई is equal to count if लिखने के बाद tab कर देंगे range पूछ रहा है तो हम देख क्या कहा गया count total number of television सिर्फ television हमें count करना है तो ये बता दूँ दोस्तों condition में आप alphabet को भी count कर सकते है पर सिर्फ count में सिर्फ number count होगा ठीक है आईए तो total number of television television आपका किसमा product में तो ये पूरी range ले लेंगे comma करेंगे criteria तो क्या कहा है television बताइए हमे सिर्फ television गिनना है तो television को select कर लेंगे और bracket बन करके इंटर तो कितनी जगा television है एक, दो, तीन, चार जगा है count if एक से ज़्यादा condition is equal to count if टैब अब criteria range 1 तो पहले क्या कहा है count total number of watches तो watch किसमे है आपका product में तो पूरा range select कर लेंगे पूरा criteria क्या है तो हमने कहा watch है ठीक है फिर comma करेंगे अब criteria range 2 तो क्या question में कहा है watches in north zone तो zone पूरा select कर लेंगे और comma कर देंगे अब इसमें क्या हमारा criteria है north zone ठीक है north zone हमें मिल गया अब bracket बंद करके हम enter कर देंगे देखिए आगे आपका चार जगह ऐसे watches है जो north zone में है गिन लेते हैं एक ये north zone में है दूसरा ये तीसरा ये चौथा ये पांचों आला watch कहा है आपका east zone में है इसलिए इसे count नहीं किया है तो count मतलब सिर्फ number count होता है count if मतलब आप alphabet और number दोनों count कर सकते हैं पर condition की बहाव पे एक condition और count if मतलब number और alphabet दोनों count होंगे पर एक से ज़्यादा condition की बहाव पे ठेक है दोस्तों आज के लिए इतना ही thank you very much अब मिलते हैं अगली एक्सेल की क्लास में आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें comment कर सकते हैं whatsapp कर सकते हैं वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करें और अपने दोस्तों को भी बताएं thank you very much